Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सेवेंथ स्टैंडर्ड का science lesson number one, the living world adaptations and classification, इस लेसन का third part. First and second part already upload हुआ है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो सबसे पहले तो फर्स्ट एंड सेकेंड को, सेकेंड पार्ट को देखिए अच्छे से, उसके बाद थर्ड को कंटिन्यू कीजिए। तो देखिए फर्स्ट पार्ट में सबसे पहले तो हमने एडेप्टेशन क्या होता है ये हमने देखा था, और उसमें देखा था कि एडेप्टेशन इन प्लांट्स किस तरीके से होता है। फिर डेजर्ट, अ, प्लांट्स हमने देखे, अ, स्नोई रीजन के प्लांट्स देखे। उसके बाद हमने देखा था एडेप्टेशन इन एनिमल्स, एनिमल्स में किस तरीके से एडेप्टेशन देखा जाता है। तो उसमें भी कई सारे अलग तरीके के जो एनिमल्स थे, ग्रास लैंड में कैसे होते हैं, डेजर्ट में किस तरीके से होते हैं, ये हमने देखा था। अभी हम देखेंगे adaptation in aerial animals. Aerial animals का मीनिंग होता है हवा में रहने वाले या फिर उड़ने वाले, मीन्स कौन से आएंगे मोस्टली यहाँ पे बर्ड्स आएंगे। What is the main difference between vehicles on the road and aeroplanes? Vehicles जो रोड पे चलते हैं एंड एरोप्लेन्स, इनमें आपको डिफरेंस क्या नज़र आएगा? दोनों के शेप अलग होते हैं। अगर आप एरोप्लेन को देखोगे तो उसका स्ट्रक्चर ही कुछ अलग होता है बर्ड के जैसे, जैसे कि उनके भी विंग्स होते हैं और उनका जो शेप होता है वो भी बर्ड लाइक ही हमें दिखाई देता है। The spindle shape body of birds also minimizes the resistance of air while flying. तो इनका जो शेप होता है, स्पिंडल शेप मीन्स क्या, कुछ इस तरीके का जो शेप है इनका, ये इन्हें हेल्प करता है हवा में उड़ने के लिए। हवा का जो रेजिस्टेंस है या फिर हवा के अगेंस्ट उड़ने के लिए उन्हें क्या होती है, हेल्प होती है। With hollow bones, a body covering of feathers and modification of four legs into wings, their body is light in weight and adapt for flying. क्यों उड़ पाते हैं, क्या एडेप्टेशन इनमें हुआ है, क्या चेंजेस इनके बॉडी में हुआ है? एक तो इनका शेप जो है स्पाइनल शेप होता है जो इन्हें हेल्प करेगा हवा में उड़ने के लिए। दूसरा होता है कि इनके जो पीछे के लेग्स होते हैं वो कन्वर्ट होते हैं किसमें, विंग्स में, जिनके हेल्प से वो क्या करते हैं, उड़ते हैं। एंड उनके जो बोन्स होते हैं वो हॉलो होते हैं, हमारी तरह स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं, हॉलो होते हैं, बिल्कुल हल्के ऐसे होते हैं, जिनके कारण उनका वेट भी हल्का होता है और इसी कारण वो क्या करते हैं, हवा में उड़ पाते हैं। तो ये आपको यहाँ पे समझ में आएगा कि बर्ड्स में किस तरीके के चेंजेस हमें दिखाई देते हैं। नेक्स्ट है कि इंसेक्ट्स, इंसेक्ट होते हैं उनके भी छोटे-छोटे विंग्स होते हैं, उनकी भी बॉडी उसी तरीके से टैपर होती है और उनके भी क्या होते हैं, विंग्स होते हैं और लाइट वेट होते हैं, जिसके कारण वो उड़ पाते हैं। उनके सिक्स स्टिकी लेग्स होते हैं जिनके कारण वो क्या करते हैं, चल भी पाते हैं, एंड विंग्स होते हैं जिनके थ्रू वो क्या करेंगे, जिनके हेल्प से वो क्या करते हैं, उड़ते भी हैं। बैट्स अपने देखे होंगे, चमगादड़ जिसे हम कहते हैं, तो उनके आगे के जो पैर है और पीछे के पैर, उनके बीच में एक आपको पोटेशियम, अ, का क्या होगा, एक थीन फोल्ड दिखाई देता है स्किन का, जिसके कारण क्या होता है कि वो हेल्प करता है उन्हें उड़ने के लिए। आपने अगर देखा होगा बैट को तो। Observe the various birds and insect in your area. अगर आपके घर में, घर के साइड में या फिर आप स्कूल में जाते हो, सराउंडिंग में आपको जहाँ पर भी इस तरीके के एनिमल्स हो, बर्ड्स हो, जो भी दिखाई देते हैं, उन्हें आप ऑब्जर्व करो कि उसमें आपको क्या चेंज दिखाई देता है या फिर उनके बॉडी स्ट्रक्चर में कौन सा अलगपन आपको दिखाई देता है। नेक्स्ट है adaptation in reptiles. Reptiles means जो ज़मीन के ऊपर रेंग के चलते हैं उन्हें रेप्टाइल्स कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल स्नेक जो होता है वो क्या करता है, ज़मीन के ऊपर रेंगते हुए चलता है। तो इन रेप्टाइल्स में क्या चेंजेस आपको दिखाई देंगे?
कि इनके जो मसल्स होते हैं, जो स्किन के मसल्स होते हैं, वो उन्हें हेल्प करते हैं ज़मीन के ऊपर चलने के लिए। जैसे कि स्नेक है, फिर स्नेक का क्या होता है कि उनकी भी जो बॉडी होती है स्केली स्किन होती है उनकी, जिसके कारण वो क्या करते हैं ईजीली बॉडी ज़मीन के ऊपर चल पाते हैं। या फिर लिजार्ड होते हैं, वो देखिए चिपकली आपने देखी होगी, वो ज़मीन सॉरी वॉल के ऊपर चिपक के चलती है। तो वो क्या होते हैं, उनके स्किन के अंदर कुछ ऐसे चेंजेस होते हैं या फिर स्किन के अंदर ही कुछ ऐसे कैरेक्टरिस्टिक होती है जिनके कारण वो क्या होती है, वॉल के ऊपर भी चल पाते हैं। तो ऐसे कई सारे जैसे क्रोकोडाइल है, वो भी क्या करता है, ज़मीन के ऊपर भी चल पाता है, पानी के अंदर भी चला जाता है। तो यहाँ पे वो क्या करते हैं, ज़मीन के ऊपर रेंगते हुए चलते हैं और उसके अकॉर्डिंग ही उनके स्किन में, तो क्योंकि ये मोस्टली क्या करते हैं, अपने स्किन को यूज़ करते हैं यहाँ पे चलने के लिए, तो स्किन में हमें क्या होता है, डिफरेंस दिखाई देता है। सोल्स ऑफ फीट होते हैं, बॉडी कलर इनका क्या होता है अलग करते हैं, जिसके थ्रू क्या करेंगे, ये मसल के थ्रू क्रिप करते हैं सॉइल के ज़मीन के ऊपर। तो ये एडेप्टेशन हमें दिखाई देता है कहाँ पे, रेप्टाइल्स में। नेक्स्ट देखेंगे adaptation for food in animals, कि फूड के लिए उनमें कुछ चेंजेस होते हैं उनके बॉडी में, तो वो क्या होते हैं। जैसे कि आपने अगर वुडपेकर देखा होगा तो उसकी जो बीक होती है अदर जो बर्ड्स होते हैं उनसे अलग होती है, काफ़ी लंबी होती है एंड नोकीली होती है, जिसके थ्रू क्या करते हैं उड़ के ऊपर उड़ जो होता है या फिर पेड़ जो होता है उसके बीच में जो कीड़े हैं उन्हें निकाल पाते हैं ईजीली। उस उड़ को क्या करते हैं अपने बीक से निकाल के उसके अंदर के कीड़े वो खा पाते हैं। तो इसी तरीके से कई सारे जो बर्ड्स होते हैं उनके कलर जो होते हैं वो सराउंडिंग में मैच हो जाए इस तरीके से होते हैं, जैसे जैसे कि बटरफ्लाई हो या फिर अदर जो बर्ड्स होते हैं, या फिर किसी की बीक छोटी होती है, किसी की लंबी होती है, उनके विंग्स विंग्स का कलर हो, ये अलग हमें यहाँ पे दिखाई देता है। तो special adaptation are seen in each category to make the process of feeding easy. उनके लिए फीडिंग ईजी हो, इसके लिए उनमें भी क्या होते हैं, हमें चेंजेस दिखाई देते हैं। तो अगर आपको डिफरेंट टाइप के बर्ड्स या फिर एनिमल्स देखने होंगे या फिर प्लांट्स भी देखने होंगे तो इसके लिए आप डिस्कवरी चैनल जो आता है, जोग्राफिक वाइल्ड जो नेशनल ज्योग्राफी जो चैनल आता है उन्हें भी आप देख सकते हो, जिनमें आपको पूरा उनका क्या कहते हैं हम लाइफ साइकिल हो, किस तरीके से वो खाना खाते हैं, उनका रिप्रोडक्शन वगैरह सारी चीज़ें दिखाई जाती है, तो आप वहाँ पर भी देख सकते हो। नेक्स्ट है complete the following chart from your own observation. तो यहाँ पे आप खुद ऑब्जर्व करके लिख सकते हो, जैसे कि एनिमल यहाँ पे क्या दिया है, लायन एंड टाइगर। इनमें एडेप्टेशन क्या होते हैं कि शार्प टीथ होते हैं, और क्यों होते हैं उसका यूज़ क्या होगा कि वो दूसरे ये कार्निवर्स एनिमल्स होते हैं जो बाकी एनिमल्स को खाते हैं, तो उनके फ्लेश को खाने के लिए उनके टीथ क्या होते हैं, शार्प होते हैं। और आगे का जो दिया है वो आप कंप्लीट कर सकते हो, जैसे कि लॉन्ग एंड पॉइंटेड भी हम वुडपेकर का लिख सकते हैं, उसके बाद लॉन्ग नेक दिया है तो जिराफ का लिख सकते हैं। तो यही आपको इस कॉलम में टेबल में भरना है, जो कि आप इजीली भर सकते हो। Adaptation for blending with surrounding, कि सराउंडिंग के साथ ब्लेंड होना या फिर मैच होना, उसमें घुल मिल जाना, इसके लिए भी उनमें एडेप्टेशन दिखाई देता है। जैसे कि बटरफ्लाइज के कलर हो, ग्रास हॉपर जो होता है वो ग्रीन ही क्यों होता है, क्योंकि उसे ग्रास में वो आसानी से छुप पाए, इसके लिए उसका कलर ग्रीन होता है। या फिर बाकी के जो एनिमल्स जो कि अपने सराउंडिंग में कलर उनका मैच हो पाए तो उसमें वो क्या करते हैं, चिप पाते हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि ग्रासेस हो, पार्ट्स ऑफ, uh, प्लांट्स जैसे कि, जैसे कि स्टेम, लीव्स, फ्लावर्स, उनके कलर के जैसे भी कलर होते हैं कुछ एनिमल्स के, जिसके कारण वो हमें आसानी से दिखाई नहीं देते हैं। Changes that take place in various organs and life processes of organisms that enable them to live, feed, reproduce, to perpetuate themselves and protect themselves from their enemies in specific surroundings. तो ये एडेप्टेशन होने का सबसे ज़्यादा यूज़ उन्हें क्य-, किस लिए होता है कि उनके लाइफ प्रोसेसेस के लिए जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनमें चेंजेस होते हैं, क्योंकि वो उनका खाना आसानी से ले पाए या फिर उनका रिप्रोडक्शन अच्छे से हो पाए, बाकी जो, अ, एनिमीज़ या फिर जो एनिमल्स उनका शि-, शिकार करते हैं उनसे वो अपने आप को बचा पाए और उस सराउंडिंग में क्या करे वो आगे, अ, ग्रो हो पाए या फिर आगे बढ़ पाए। इसके लिए उनमें ये जो चेंजेस होते हैं उनके हैबिटेट में हो, जोग्राफिकल कंडीशन के अकॉर्डिंग अपने आप को एडजस्ट कर वहाँ पे कराना हो, तो इसे ही हम एडेप्टेशंस कहते हैं। और वही हमने अभी तक प्लांट्स एंड एनिमल्स का एडेप्टेशन यहाँ पे देखा। ऑलवेज रिमेंबर में आपको क्या दिया है कि एडेप्टेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जो ग्रेजुअल एंड कंटिन्यूस होता है, कई साल के बाद वो हमें दिखाई देता है। आज के जो लिविंग थिंग्स आपको दिखाई दे रहे हैं, और, अ, अगर हम एग्जांपल लेते हैं ह्यूमन बींग्स का भी, तो हज़ारों साल पहले अगर हाँ ह्यूमन बींग्स को देखेंगे तो वो कुछ अलग ही थे, और अभी आज के अगर हम ह्यूमन बींग्स देखेंगे तो उनके बॉडी स्ट्रक्चर में, ऑर्गन्स में हमें डिफरेंस दिखाई देता है। सेम लाइक, अ, सेम एनिमल्स में और जो प्लांट्स होते हैं, बर्ड्स होते हैं, उनमें भी हमें दिखाई देता है। तो ये जो एडेप्टेशन होता है उसके लिए कई साल लग जाते हैं, ये सडनली चेंजेस नहीं होते हैं। नेक्स्ट है Darwin's theory of evolution. Charles Darwin ने क्या किया था, एक स्ट-, स्टडी किया था जिसके थ्रू उन्होंने एक, अ, थ्योरी प-, की थी, यहाँ पे डिस्कवर की थी कि प्लांट्स एंड एनिमल्स जो होते हैं वो सर्वाइव करने के लिए अपने आप में जो चेंजेस कर पाते हैं, तो वही जो एनिमल्स या फिर प्लांट जो लिविंग थिंग्स होते हैं वो उस एनवायरनमेंट में ग्रो हो पाते हैं, सर्वाइव कर पाते हैं। और इसी थ्योरी को कहा जाता है survival of the fittest. And this is Darwin's first principle. यही उनका फर्स्ट प्रिंसिपल था कि जो अपने आप में चेंजेस कर पाएगा, उस सराउंडिंग में एडजस्ट हो पाएगा, वही सर्वाइव कर पाता है। If an organism is born with a new beneficial characteristic and is able to survive, this change is preserved in the next generation. This is Darwin's second principle and it's called natural selection. कि किसी भी एनिमल में या फिर किसी भी लिविंग थिंग में किसी ऑर्गेनिज्म जब बॉर्न होता है उसमें न्यू बेनिफिशियल कैरेक्टरिस्टिक अगर आती है और वो उसके साथ अगर सर्वाइव कर पाता है और वही चेंजेस फिर उनके आगे की जनरेशन में भी अगर दिखाई दे पाते हैं या फिर प्रिजर्व होते हैं वही कैरेक्टरिस्टिक उनमें, तो उसे कहा जाता है नेचुरल सिलेक्शन। नेक्स्ट है क्लासिफिकेशन ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म। तो why are living things classified, क्यों क्लासीफाइड किया हमने लिविंग थिंग्स को? क्योंकि देखिए अगर वर्ल्ड वाइड अगर हम देखेंगे प्लांट्स, एनिमल्स हो, बर्ड्स हो, कई टाइप्स के होते हैं, डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, डिफरेंट कैटेगरीज में हम उन्हें देखते हैं। तो अगर किसी पर्टिकुलर प्लांट्स के बारे में आप कहते हो या फिर पर्टिकुलर एनिमल के बारे में स्टडी करोगे तो हमें कैसे पता चलेगा कि एग्जैक्टली हमने किस प्लांट को स्टडी किया, किस, अ, एनिमल को स्टडी किया है। तो उसके लिए क्लासिफिकेशन करना काफ़ी ज़रूरी होता है।
Which are the criteria use for classification of plants and animals. अभी क्लासीफाई क्यों करना है ये तो हमने देख लिया, लेकिन क्लासिफिकेशन के लिए क्राइटेरिया हम लोग कौन सा यूज़ करेंगे वो हमें देख यहाँ पे देखना है कि क्लासिफिकेशन करने के लिए हायरार्की यूज़ की जाती है। हायरार्की का मीनिंग होता है कुछ, अ, स्टेप्स हम कहेंगे या फिर सीक्वेंस कहेंगे, उन सीक्वेंस में ही उस, अ, पर्टिकुलर लिविंग थिंग को क्लासीफाई किया जाता है या फिर उनका स्टडी किया जाता है। तो वो हायरार्की क्या होती है, सीक्वेंस क्या होती है, kingdom, phylum, class, order, family, genus and species. कि देखिए अभी यहाँ पे प्लांट जो दिया है मैंगो, मैंगो का अगर आपको स्टडी करना है तो इन सारे सीक्वेंस से ही उसको स्टडी किया जाएगा कि उसका किंगडम कौन सा है, प्लांट ही है, मीन्स वो प्लांट है। अगर ह्यूमन बींग्स है तो इसका किंगडम क्या आएगा, एनिमिलिया, मीन्स क्या ये एनिमल है। उसके बाद फाइलम क्या है, उसका क्लास क्या है, ऑर्डर, फैमिली, जीनस, स्पीसीज, ये सारी चीज़ें एक के बाद एक, एक के बाद एक क्या करती है, सीक्वेंसली वहाँ पे लगाई जाती है। तो यहाँ पे देखिए कि हर एक लैंग्वेज में पर्टिकुलर प्लांट का, एनिमल का या फिर हर चीज़ का क्या होता है, नाम अलग-अलग होता है। तो अगर हम मैंगो कहेंगे और कुछ लोग आम कहेंगे तो उनको कैसे समझ में आएगा कि हम मैंगो के ही बारे में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे हर एक लिविंग थिंग को जब क्लासीफाई किया जाता है तो उन्हें एक पर्टिकुलर नेम दिया जाता है जिसे साइंटिफिक नेम कहा जाएगा। तो मैंगो का नाम क्या आता है, मैंजीफेरा इंडिका। इसे लिखा किस तरीके से जाता है कि सबसे पहले तो जीनस लिखा जाता है, उसके बाद स्पीसीज को लिखा जाता है। मीन्स कैसे आएगा मैंगो का नाम, मैंजीफेरा इंडिका। और अगर ह्यूमन बीइंग का साइंटिफिक नेम लिखना है तो कैसे आएगा, होमो सेपियंस, पहले जीनस उसके बाद लिखा जाता है स्पीसीज। और इसी को बायोनॉमियल नॉमेनक्लेचर कहा जाता है, जो फाइंड आउट किया था, जो डिस्कवर किया था कार्ल लीनियस इस साइंटिस्ट ने। कि अगर देखिए हमारा जो नाम होता है, देखिए क्लास में कितने सारे बच्चे होते हैं तो टीचर को कैसे याद रहता है कि इस बच्चे का नाम क्या है या फिर उस बच्चे का नाम क्या है, क्योंकि हमारा पर्टिकुलर एक, अ, क्या होता है, अ, नाम दिया जाता है हमें। उसके बाद हमारा मिडल नेम आता है, उसके बाद क्या आता है हमारा सर नेम, कि किसी बच्चे का नाम भी सेम होगा तो मिडल नेम चेंज होता है, सर नेम चेंज होता है। मीन्स कि हमें पर्टिकुलर नाम दिया जाता है ना, नाम, उसके बाद मिडल नेम, फादर्स नेम होता है, फिर सर नेम होता है। तो इसी तरीके से किसी भी लिविंग थिंग्स को अगर पहचानना है तो उसे एक नाम दिया जाता है जिसे साइंटिफिक नेम कहा जाता है या फिर बायोनॉमियल नॉमेनक्लेचर जिसे कहा जाता है, जिसमें सबसे पहले जीनस लिखा जाता है और उसके बाद जो है पहले जीनस लिखा जाता है, उसके बाद जो है स्पीसीज को लिखा जाता है, उसे फिर नॉमेनक्लेचर कहा जाता है या फिर इंटरनेशनली इस वर्ड को, इस कोड को, इस नेम को यूज़ किया जाता है पूरे वर्ल्ड वाइड में। All the organisms or species are so similar that irrespective of differences in color, height, habitats and habits, they can reproduce among themselves and from a new individual like uh, themselves. For example, all domestic cats in the world belong to the same species. The same is true in the case animals like a hen, cow, dog, etc. Uh, और प्लांट्स के भी। तो यहाँ पे एक स्पीसीज कैट के बारे में अगर यहाँ पे कैट को कुछ नाम दे दिया है और कैट के बारे में जो भी सीक्वेंस यहाँ पे आ, क्या कहते हैं हम हायरार्की लिखी है, तो हर एक कैट के लिए वो यूज़ होगा कि वर्ल्ड वाइड में सारे कैट्स तो सेम ही होंगे, वो सेम ही कैट को क्या करते हैं, जन्म देते हैं, उनका रिप्रोडक्शन प्रोसेस भी सेम ही होता है। तो एक कैट के बारे में यहाँ पे हायरार्की लिखी जाती है तो हर एक कैट के लिए वही होगी, डॉग के लिए या फिर अदर प्लांट्स के लिए वो सेम ही होता है। तो इसीलिए वर्ल्ड वाइड यूज़ किया जाता है साइंटिफिक नेम को। तो यहाँ पे देखिए अगेन आपको क्या दिया है, लिविंग थिंग्स एंड उनके साइंटिफिक नेम। जैसे कि डॉग है तो उसका आता है कैनिस लुपस फैमिलरीज, काउ का नेम आता है बॉस टॉरस, हिबिस्कस है तो हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस, ज्वार का है सॉर्गम बाइकलर। तो ये साइंटिफिक नेम होते हैं जो आप वर्ल्ड में कहीं पर भी जाओगे तो सेम ही आएगा, ये डिफरेंट नहीं होता है। बस यहाँ पे क्या आता है, आपको हायरार्की पता होनी चाहिए हर एक लिविंग थिंग की। Find out the scientific names of other animals, plants in your surrounding and discuss in class. तो अदर भी एनिमल्स जिनको आप जानना चाहते हो तो उन एनिमल का नाम, साइंटिफिक जो नेम है वो आप गूगल सर्च करके भी देख सकते हो, आपको इजीली सब पता चल जाएगा कि किस एनिमल, एनिमल को साइंटिफिक नेम क्या दिया गया है। Twenty ninth April is observe as a world frog protection day, इसे मनाया जाता है। किलिंग और harming frogs is prohibited by the wild life protection act. तो कई सारे एनिमल्स के लिए, प्लांट्स के लिए, उनके कंजर्वेशन के लिए क्या किया जाता है, वर्ल्ड डे इस तरीके से उनके प्रोटेक्शन के लिए सेलिब्रेट किया जाता है। तो देखिए यहाँ पे लेसन जो है हमारा कंप्लीट होता है। लेसन के 3 पार्ट्स बने थे, तो अगर आप थर्ड पार्ट देख रहे हो तो सबसे पहले फर्स्ट और सेकंड को भी आप प्लेलिस्ट में जाके देखिए, उसके बाद थर्ड को ये कंटिन्यू कर सकते हो, तभी आपको लेसन जो है अच्छे से समझ में आ जाएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए।